तो हाय गाइस, तो फिर से आपका स्वागत है। तो आज हम सॉल्व करेंगे question number A, Boboniu likes color balls. ये है आपका क्वेश्चन नंबर वन है, जो कि Codeforces Round 664 का Div 2 का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन में पूरा पढ़ के तो नहीं सुनाऊँगा, मैं आपको समझा दे रहा हूँ कि दिया हुआ क्या है। तो क्वेश्चन में दिया हुआ है कि हमारे पास तीन कलर के Balls है, आर, जी, बी और डब्ल्यू, रेड, ग्रीन, ब्लू और वाइट, ठीक है। तो अभी हम, अभी हमें करना क्या है, हमें ये बताना है कि क्या ये पैलिंड्रोमिक ऑर्डर में है कि नहीं। पैलिंड्रोमिक ऑर्डर क्या होता है, ए ए बी ए ए, ये क्या हो गया। अगर इधर से देखिए पढ़ें तो क्या आएगा, ए ए बी ए ए, और इधर से हम पढ़ेंगे तो ये आएगा फिर ए ए बी ए ए, मतलब क्या है कि दोनों तरफ से सेम है, ठीक है, सेम रहेगा तो वो पैलिंड्रोमिक होता है। इतना तो आपको पता ही होगा, नहीं होगा तो सीख लीजिए। तो आइए अब देखते हैं कि हमें करना क्या है। तो हमें दिया हुआ है जैसे आ, चार कलर के बॉल, उसे हम बताना है कि हम उसे पैलिंड्रोमिक ऑर्डर में रख सकते हैं कि नहीं। तो उसका मतलब क्या होगा, जैसे आर रख दिए और आर इधर भी रख दिए, तो ये फर्स्ट पोजीशन पे है, ये लास्ट पोजीशन पे है, तो इधर से ही पढ़ेंगे और जब इधर से पढ़ेंगे तो इधर से पढ़ेंगे तो फर्स्ट पोजीशन पे ये मिलेगा, इधर से ही फर्स्ट पोजीशन पे ये मिलेगा, तो ये पैलिंड्रोमिक ऑर्डर है। फिर जैसे हम जी रख दिए, इधर भी जी रख दिए, फिर वही सेम पोजीशन इधर से सेकंड, इधर से भी सेकंड, फिर इधर बी, इधर बी, तो ये ऐसे करके अगर रखते जाएँगे तो ये पैलिंड्रोमिक ऑर्डर हमें मिल जाएगा, ठीक है। अब आया मान लीजिए कि ये तो हो गया जैसे आपका कि अगर ये आया है, मान लीजिए आपका ये इवन है, इधर से भी तीन है, इधर से भी तीन है। अब मान लीजिए हम अगर इसको बीच में सिर्फ एक कोई ऐसे डब्ल्यू लिख दें और इसका कोई और पेयर नहीं होगा और इसका और कोई पेयर नहीं होगा, तब भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि इधर से आर जी बी, ये फोर्थ पोजीशन पे इधर से डब्ल्यू मिलेगा, इधर से भी हमें फोर्थ पोजीशन पे डब्ल्यू मिलेगा। ऐसा सिर्फ एक ही लेटर के साथ हो सकता है। क्यों? क्योंकि हम दो लेटर लिखेंगे, जैसे यहाँ पे एक और ए लिख दिए तो इधर से चौथा पोजीशन पे ए मिलेगा, इधर से चौथा पोजीशन पे डब्ल्यू मिलेगा, तो ये पॉसिबल नहीं है। तो अगर किसी का नंबर ऑड है तो वो उसे हम सिर्फ बीच में ही रख सकते हैं। इसका क्या मतलब है, जैसे आपका आर हो गया या आपका आर हो गया सेवन, तो उसे हम ऐसे करते हैं सिक्स प्लस वन, सिक्स को हम ऐसे ऐसे रख देंगे, तीन इधर तीन इधर, वन को हम मिडिल में रख देंगे, ठीक है। और मान लीजिए अगर आपका जैसे बी है वो भी अगर आपका हो गया नाइन, तो वो हो जाएगा एट प्लस वन, एट तो रख देंगे, ये वन का दिक्कत आएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ वन पहले से प्रेजेंट है, तो ये पॉसिबल नहीं होगा। तो इस कंडीशन से आप एक चीज़ समझ रहे होंगे कि मान लीजिए अगर जो R R G B W इसमें से अगर कोई एक अगर ऑड रहे, कोई एक ही अगर ऑड रहे तो कोई दिक्कत नहीं हो जाएगा, और अगर सारे ही इवन रहे तब तो इधर से इधर ऐसे ऐसे पैर बनाते रहते तो चलेगा, ठीक है। तो अगर सारे इवन है तब तो एकदम मस्त, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से एक एक तरफ करके रख दो। अगर एक ऑड है तो उसका सिर्फ जो ये सिंगल एलिमेंट है उसे मिडिल में रख दो, और दो ऑड है तो पॉसिबल नहीं है।
तो ये तो हो गया हमारा कंडीशन। अब देखिए हमारा और दिया हुआ क्या है कि हमें चेक करने का पॉसिबल है कि नहीं। अगर नहीं है तो हम उसे चेक करेंगे कि क्या आ, उसे ऑपरेशन करने के बाद वो होता है कि नहीं। ऑपरेशन क्या है, ऑपरेशन है हमारा जैसे आ, जैसे आर जी बी और डब्ल्यू है, ठीक है। तो इस ये तीनों से हमें माइनस वन करना है और इधर प्लस थ्री करना है, तो ये तीनों का कलर डब्ल्यू में चेंज हो जाएगा। लेकिन अगर कोई भी कलर मिसिंग है, मान लीजिए कोई भी ज़ीरो है, तब ये ऑपरेशन पॉसिबल नहीं है, एक साथ तीनों को करना है, ठीक है। ये नोटिफिकेशन में आया था, ये हो गया, ये चलिए हो गया अब हमारा। अब आइए हम कोड की तरफ देख, तो अब आइए तो अब आइए मैं को एक चीज़ दिखा देता हूँ, एक पैटर्न कि मान लीजिए जैसे ऑड रहेगा तो उसे अगर माइनस वन या प्लस वन करेंगे तो वो इवन हो जाएगा, और इवन रहेगा उसे माइनस वन प्लस करें, वन करेंगे तो वो ऑड हो जाएगा। क्यों? जैसे टू प्लस वन आपका हो जाएगा, टू इवन था, प्लस वन की ऑड हो गया, फिर इस, इस आ, ये ऑड है, फिर इसमें प्लस वन की है तो ये इवन हो जाएगा, ठीक है। वैसे ही सेम चीज़ आता है, जैसे प्लस थ्री में भी वैसे ही होगा, प्लस थ्री में भी ये इवन से ऑड हो जाएगा, ऑड से इवन हो जाएगा। वो कैसे, जैसे one plus three is equal to four plus three is equal to seven, odd plus three even, even plus three odd, ठीक है, ये ठीक है। तो प्लस वन का भी वही इफेक्ट है, प्लस थ्री का भी वही इफेक्ट है, इतना चीज़ या ध्यान रखिएगा। अब आइए मैं आपको इसका कोड दिखाता हूँ। कोड में क्या है, कोड में देखिए यहाँ दिया हुआ है कि हमने तो पहले सब इनपुट ले लिया, ये काउंट क्या है नंबर ऑफ ऑड Balls, कि नंबर ऑफ ऑड Balls मतलब कौन कौन सा कलर का ऑड Balls हमारे पास है, ठीक है। ये वैल ले रहे हैं, ये मिनिमम है और आर जी बी का, ये क्यों है, क्योंकि चेक करने के लिए कोई ज़ीरो तो नहीं है, ज़ीरो रहेगा, अगर कोई ज़ीरो रहेगा तो ये ऑपरेशन पॉसिबल नहीं है। क्यों, मैंने अभी दिखाया ना, ती, तीनों का होना ज़रूरी है, अगर ज़ीरो रहेगा तो पॉसिबल नहीं है, इसीलिए सिर्फ ये चेक कर रहे हैं। अब यहाँ देखिए मॉड टू किए, ये चेक करें कि क्या रेड का ऑड नंबर ऑफ बॉल है, अगर हाँ तो प्लस प्लस, वैसे ही ग्रीन का, वैसे ही ब्लू का, अगर ऑड नंबर ऑफ Balls है तो काउंट प्लस प्लस कर दे रहे हैं, ठीक है। अब क्या है, तो अब देखिए अगर C count is less than equal to one, मैंने बोला अगर एक हो ऑड नंबर या फिर एक भी ना हो तब तो भाई एकदम बढ़िया, और यहाँ चुपचाप यस प्रिंट कर देंगे। अगर नहीं, अगर नहीं और किसी भी आर जी बी में से किसी का भी वैल्यू ज़ीरो ना हो तब आइए ऑपरेशन करके देखते हैं, और ऑपरेशन करने के बाद देखेंगे क्या वो अब पॉसिबल हो रहा है कि नहीं। तो अब क्या किया, अगर ये ऑड था इसको इवन कर दिए, ये इवन था इसको ऑड, वैसे ही कर रहे हैं, ये डब्ल्यू प्लस थ्री होगा, लेकिन यहाँ माइनस माइनस करने में सेम इफेक्ट आता है, इसलिए यहाँ माइनस माइनस भी चलेगा, इसलिए इतना टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। तो ये सिर्फ ऑड से इवन कर रहे हैं, इवेंट ऑड कर रहे हैं यहाँ पे। अब चेक कर रहे हैं कि अब हमारे पास कितना number of odd number of balls है, तो अब चेक करेंगे। तो अब जब चेक कर रहे हैं तो फिर चेक करें क्या अब हमारे पास एक ऑड बॉल है या एक से कम ऑड बॉल है, ऐसे चेक करें। तो अगर हाँ तो, तो यस कर दो, नहीं तो नो कर दो। और अगर कोई भी कंडीशन काम नहीं कर रहा तो भाई वो नो ही होगा, ठीक है। तो वो चुपचाप ही सिर्फ सेफ्टी के लिए नो लिख दिए और आंसर सिर्फ नो हो जाएगा, ठीक है। और आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि ये मैंने सिर्फ एक बार ही क्यों किया है, एक बार करने का रीज़न बताता हूँ। तो देखिए मान लीजिए ये ऐसे है, इवन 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 ऑड, ये जैसे आर हो गया, ये जी हो गया, ये बी हो गया, ये डब्ल्यू हो गया, ठीक है।
तो जब इसे हम माइनस माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा ऑड, ये भी हो जाएगा ऑड, ये भी हो जाएगा ऑड, ये हो जाएगा इवन। इसमें माइनस माइनस या प्लस थ्री का सेम ही इफेक्ट है, मैंने दिखाया था, तो ये इवन हो जाएगा। फिर जब हम इसे करेंगे चेंज तो ये हो जाएगा इवन, ये हो जाएगा इवन, ये हो जाएगा इवन और ये हो जाएगा ऑड। ऑड से इवन, ऑड से इवन, तो ऐसे ही करके फिर जब करेंगे तो फिर ये ऑड हो जाएगा। तो यही लूप चलता रहेगा, इवन से ऑड, ऑड से इवन, इवन से ऑड, ऐसे ही करके चलते रहेगा। इसलिए एक ही बार चेक करेंगे, या तो होना होगा तो हो जाएगा, नहीं तो फिर वही लूप में आप फंसे रह जाएंगे। इसीलिए हम सिर्फ एक बार कर रहे हैं। तो कोड भी मैंने दिखा दिया, कोड का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, तो तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अब अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, लाइक कर दीजिएगा अच्छा लगा तो, और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं बहुत कुछ डालते रहता हूँ आपके Internship या फ्री कोर्सेज के बारे में बहुत ही कुछ डालते रहता हूँ। तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा ज़रूर, और Telegram का लिंक वो भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ भी ज्वाइन कर लीजिएगा। तो अपना ध्यान रखें, सेफ रहे और बाय बाय।
Hold up.